जनपद के बबेरू तहसील क्षेत्र अंतर्गत पल्हरी गांव पर तालाब पर एक युवक का शव बरामद किया गया है, जिसको देखकर गांव में हड़कंप मच गया है। मामला बबेरू तहसील क्षेत्र अंतर्गत पल्हरी गांव का है, जहां बचपन से अपने ननिहाल में रह रहे देवेंद्र सिंह उर्फ गोलू पटेल पुत्र स्वर्गीय विकास पटेल उम्र करीब 26 वर्ष बीती शुक्रवार को रात्रि धारदार हथियार से गला रेतकर हत्या कर दिया गया। वहीं हत्या करने के बाद हत्यारों ने गांव के ही तालाब पर शव को फेंककर मौके से फरार हो गए। जब शनिवार को सुबह ग्रामीण तालाब की तरफ गए तो तालाब पर शव उतराता हुआ मिला। शव को देखकर गांव में सनसनी फैल गई। वहीं सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे परिजनों के द्वारा शव का शिनाख्त किया गया। सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच पड़ताल में जुट गई है और शव को बाहर निकलवाकर पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं घटनास्थल का डॉग स्क्वाड, फॉरेंसिक टीम एवं फील्ड यूनिट की टीम पहुंचकर जांच पड़ताल किया है। पुलिस अधीक्षक अभिनंदन, पुलिस क्षेत्र अधिकारी राकेश कुमार सिंह ने पहुंचकर घटना का जायजा लिया। वहीं जल्द ही घटना का खुलासा करने के लिए बिसंडा प्रभारी निरीक्षक को निर्देश भी दिया गया है। पुलिस अधीक्षक अभिनंदन के द्वारा बताया गया है कि सूचना मिली थी कि बिसंडा थाना क्षेत्र के पल्हरी में तालाब पर एक युवक का शव मिला है। Field unit dog squad team को बुलाकर जांच की जा रही है। परिजनों से भी पूछताछ के बाद ये पता चला है कि शुक्रवार की शाम करीब 7 बजे घर से निकला था युवक और इसके साथ दो व्यक्ति भी थे जो रात्रि में शराब पिए थे। उसके बाद किसी बात को लेकर झगड़ा हुआ और हत्या करके शव फेंक कर चले गए। मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है। जो इनके साथ संदिग्ध व्यक्ति थे उनकी तलाश की जा रही है। जल्दी घटना का खुलासा भी किया जाएगा।
क्या नाम है आपका?
जसवंत सिंह।
जसवंत सिंह, ये जो घटना हुई है कल की रात, क्या मामला है?
जी। मामला हमारी समझ में नहीं आ रहा है अभी, न उसका हम निष्कर्ष निकाल पा रहे हैं।
अच्छा, मृत्यु किसकी हुई है?
मृत्यु हुई मेरे नाते की, बिटिया के लड़के की, देवेंद्र सिंह उर्फ गोलू, रहने वाले कैरे के।
क्या नाम था उनका? कहाँ के रहने वाले थे? खैरी के रहने वाले यहीं।
जी। यहाँ ये पैदा ही हुआ, यहीं पला, यहीं रहा।
अच्छा, यह लगभग उम्र कितनी होगी इसकी?
25, 24, 25।
तो जब ये शाम को घर में, रात में जब घर से निकला है तो क्या आपको कैसे जानकारी मिली कि कहाँ गया है?
जी।
आपने फ़ोन किया रात में?
रात में फोन किया, लड़के की दवा कराने गया था, लड़के को वापस लाया है। इसका लड़का है 9 महीने का, तो उसकी दवा कराने गए हैं।
अच्छा,
दवा करा के मुझे दिया है लड़के को, निकल आया है पैदल।
तो ज़मीन कितनी थी इसकी?
जमीन इसकी 4 बीघे।
अच्छा, सुबह कैसे आप लोगों को जानकारी मिली?
सुबह जब लाही काटने आए तब देखा यहाँ खून खच्चा सब।
फिर इसके बाद आगे क्या हुआ, लोगों ने आपको जानकारी दी?
लोगों ने जानकारी नहीं दी, खुद हमारे घरे के पूरा चक है तो आके देखा, इसके बाद फोर्स को सूचना दिया।
अच्छा, तो आपके खेत में जो तालाब है उसी जगह लाश मिली है।
जी।
अच्छा, क्या कुछ लड़ाई को लेकर के कुछ आपको जानकारी, कुछ विवाद वगैरह रहा है क्या इनका?
अभी कोई विवाद समझ में नहीं आ रहा है।
फ्रेश माइंड में होने पे हम सब पता कर लेंगे।
ठीक, क्या नाम है आपका?
क्या नाम है आपका?
जसवंत सिंह, सनाब श्री राम स्वरूप सिंह, गांव पल्हरी।
गाँव कौन सा है?
आज दिन में सूचना मिली कि थाना बिसंडा क्षेत्र के ग्राम पल्हरी में एक देवेंद्र पटेल नाम के व्यक्ति की डेड बॉडी यहाँ पर एक तालाब में मिली है। तत्काल इस सूचना पर हम सभी अधिकारीगण, फील्ड यूनिट, डॉग स्क्वाड मौके पर पहुंचे हैं। मौके का मुआयना किया गया है। अभी जो प्रथम दृष्टया जो सूचना आ रही है कि ये दो लोगों और के साथ ये यहाँ पर रात में 7:30 बजे निकले थे। यहाँ पर इन लोगों ने शराब पी और किसी बात को लेकर इन लोगों के बीच में हाथापाई हुई है और उसी क्रम में ये घटनाक्रम को अंजाम दिया गया है। जो लोग सस्पेक्ट्स हैं उनको पकड़ने के प्रयास किए जा रहे हैं। जल्दी उनको गिरफ्त में ले लिया जाएगा। बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए मॉर्चरी भिजवा दिया गया है। मुकदमा लिख के आगे की विधिक कार्रवाई कराई जा रही है।